मित्रों जय सिया राम। मित्रों आज बहुत ही ज्वलंत समस्या पे आपसे बात करना चाहता हूँ। हर घर में बच्चे जो हैं वो बड़े उत्पाती होते जा रहे हैं, खास करके कोरोना काल में घर में रहते रहते तो कई बच्चे पढ़ने में मन नहीं लगा रहे हैं, कई बात बच्चे माँ बाप की अवहेलना कर रहे हैं, आज्ञा की अवहेलना कर रहे हैं, कई बच्चे अपने भाई बहनों से बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं। मित्रों बच्चे की उम्र जो है वो चाहे जितनी हो, 5 साल हो, 7 साल हो, 10 साल हो, 12 साल हो, 15 साल हो, यहाँ तक कि 20 साल का भी अगर आपका बच्चा है तो आप इस उपाय को करें। अगर पढ़ने में मन नहीं लग रहा है तो उसका पढ़ने में मन लगने लगेगा। अगर वो रोजी रोजगार की तरफ फोकस्ड नहीं हो पा रहा है तो उधर फोकस होने लगेगा। और सबसे बड़ी बात है कि आपकी आज्ञा मानने लगेगा। तो मित्रों एक मंत्र है जिसको मैं आपको बता रहा हूँ, ओम ऐंग बाण्ये स्वाहा, ओम ऐंग बाण्ये स्वाहा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ओम ऐंग बाण्ये स्वाहा। आपको करना क्या है कि रविवार के दिन एक ग्लास जल लेना है। ध्यान रखिएगा ग्लास अगर पीतल का हो तो ज़्यादा अच्छा है, लोहे में इसका प्रयोग नहीं करते हैं, तो स्टील भी लोहे में आता है। पीतल का लीजिए या कांसे का लीजिए। एक ग्लास पानी ले लीजिए, पूजा स्थल में बैठ जाइए और 21 बार ओम ऐंग बाण्ये स्वाहा, ओम ऐंग बाण्ये स्वाहा का 21 बार जप करके उस जल में फूंक मार दीजिए, मतलब उस जल को अभिमंत्रित कर दीजिए और अपने बच्चे को पिला दीजिए। मित्रों 3 रविवार करके देखिए, आपका बच्चा आपके मनोनुकूल आचरण करने लगेगा और आपके हिसाब से चलने लगेगा। करके देखिए, शायद आपकी सबसे बड़ी समस्या का अंत हो जाए। जय सिया राम।